नई वीडियो में आपका स्वागत है यह हमारा रूंग जिसमें मैं दो दिन रुका बोनेश्वर में और आज यहां से अभी हमें इतना है और ट्रेन के द्वारा हम बाला सोरे जाने वाले हैं यह पूरे वीडियो में और मेरे साथ में इस पूरे ट्रिप को एंजोई दरें और यह हमारा गेस्टाउस का यह नंबर भी बया का लिखा है आप चाहो तो परन कर सकतें यह स्टेशन के बाहर यह हम निकलते हैं तो लेफ्ट साइट में कॉर्णर के उपर यह है आप यहां आ सकते हैं और यह यहां का निचे का व्यू है पिछे की रोड पे है यह में डोट के बिलकुल पिछे की रोड पे है और यह यहां बुकिंग काउंटर के बाहर पाने का कुलन लगा हुआ और यह बुकिंग काउंटर है लेफ साइड का गेट है उसके बाहर में और यह यहां का पुरा व्यू है यह सामदे पोस्ट ओपिस की है आईए टिगट लेते हैं पहले और यह बुकिंग काउंटर है जासे हमने बाला सोरे की टिगट ले ली है यह हमारी टिगट है जो हमें 95 की मिली है सुपर फास्ट गाड़ी तो आईए देखते हैं कौन से प्लेटफ़न पर हमारी गाड़ी है यह इदर टिगट काउंटर था और यह बाहर आने का और जाने का मैन रस्ता और यह बोनेश्वर का यहां पर लिखा हुआ है और यह प्लेटफ़न के अंदर जाने का म और अभी हम एक नमर प्लेटफ़न पर आगे हैं कि अभी तक पता नहीं चला है कौन से प्लेटफ़न पर आएगी अभी टाइम है तो थोड़ा वेड़ करते हैं और यह हमारी आज की ट्रेन जो हमें बोनेश्वर से पाला सौर तक लेकी जाएगी इस्टेशन पर आगई है और अभी हमारी ट्रेन यहां से चल पड़ी है काफी बीड है ट्रेन में यह देखिया अप स्लीपर है लेकिन बहुत सारे लोग उपर नीचे भरे हुए है इधर भी देखेंगे दाप यह बोगी किसना है यह बहुत सारे लोग यहां में इस ट्रेन काफी छे गंटे करी भी ट्रेन लेट चल रही है कि अञेजा बहुत से जा लेखें वहां में है। और यह कटक रेलो इस्टेशन आगे आगे आगे, बोनेस वर्से चलने के बाद पहला इस्टेशन, कटक का जंचन नहीं, ट्रेन हमारी कापी लेट चल रही है, छे से साथ गंटे लेट बता रहे हैं, तो देखते हैं किन्दव तक बाला स्वरी बाउस्ती है, यह कटक का रेलो इस्टेशन का भी, कि अचन आगे, तो फिल्च का जंचन आगे, कि अब है और यह भी कटक रेंडो इस्टेशन से चल पड़े हैं तस मिन्ट का श्टोप के बाद में ड्नषस से चल नाख झva है गिए अरमेर चालू धियन मस्पू के वी सिर्ड पार इस बहुत के अदिस मिर्ट हो गए हैं तो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो. झाल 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 झाल